नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रखर श्रीवास्तव है। मैं आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Guru Ghantal में। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को इंडिया और रशिया के रिलेशन के बारे में बताऊंगा। रशिया एक ऐसा मुल्क जिसने इंडिया का पग पग पे साथ दिया है। ये दोस्ती 1971 में स्टार्ट हुई जब सोवियत यूनियन था, इंडिया और पाकिस्तान की लड़ाई हो रही थी बांग्लादेश को लेकर। तब पहली बार इंडिया और रशिया का दोस्ती बिगर पिक्चर में उभर कर सामने आई और उस साल के बाद इंडिया ने रशिया का और रशिया ने इंडिया का परस्पर साथ दिया है। आज हम उसी रिश्ते पे नज़र डालेंगे, आज हम उसी रिश्ते पर बात करेंगे। India Russia relations. Relations with Russia are a key pillar of India foreign policy and Russia has been a long standing time tested partner of India. किसी बहुत बड़े कवि ने कहा था, जब दुख का समय होता है जो आपके साथ खड़ा होता है वही असली मित्र होता है। क्योंकि सुख में हर कोई पूछता है, दुख में जो खड़ा हो गया वही असली मित्र होता है। रशिया इंडिया का वही मित्र है जिसने इंडिया का तब साथ दिया था जब शायद कोई मुल्क इंडिया का साथ देने को तैयार नहीं था, क्योंकि सामने अमेरिका थी। बहुत सारे लोग इसको रशिया के पीछे की कनिंग आइडियोलॉजी या ये कह सकते हैं कि अमेरिका से रशिया की नहीं बनती थी इसीलिए रशिया ने इंडिया का साथ दिया था। ये हमारे लिए मैटर नहीं करता। एज अ नेशनलिस्ट ये मेरे लिए मैटर नहीं करता कि रशिया ने अमेरिका को पछाड़ने के लिए इंडिया का साथ दिया था। It doesn't matter. Matter ये करता है कि रशिया ने इंडिया का साथ तब दिया था जब इंडिया तकलीफ में था, इंडिया दिक्कतों में था। वर्ल्ड पॉलिटिक्स में कोई भी कंट्री किसी की दोस्त नहीं होती, कोई भी कंट्री किसी की दुश्मन नहीं होती, अनटिल अनलेस जब तक फ़ायदा है या जब तक नुकसान नहीं हो रहा है। अगर आपको मेरे मुल्क से फ़ायदा है, मेरे मुल्क को आपके मुल्क से फ़ायदा है, तो हम दोस्त की तरह रहेंगे। तो इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में रशिया का एक बहुत बड़ा हाथ है, मतलब एक की पिलर है इंडिया की फॉरेन पॉलिसी में रशिया। रशिया एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मुल्क है इंडिया के लिए। दोनों कंट्रीज ने declaration on the India Russia strategic partnership sign किया अक्टूबर टू थाउजेंड में। अक्टूबर 2000 में रशिया और इंडिया ने declaration on India Russia strategic partnership पर साइन किया। ट्रेडिशनली The Indo Russian strategic partnership has been built on five major component. India और रशिया का जो रिलेशन है वो जिस तरह मुट्ठी में पांच उंगलियां होती हैं, पांच उंगलियां जब जुड़ती हैं तो मुट्ठी बनती है, उसी तरह पांच मेजर कंपोनेंट्स पर इंडिया और रशिया का रिलेशन टिका पड़ा है। पहला पॉलिटिक्स, दूसरा डिफेंस, तीसरा civil nuclear energy, fourth one anti terrorism cooperation, fifth one space. इन पांच आधारों पर इंडिया और रशिया का रिलेशन टिका पड़ा है। ये दोस्ती इन पांच आधारों पर है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है, अमेरिका जैसा कि आप लोगों को पता है वर्ल्ड की एक अकेली सुपर पावर है, 22 ट्रिलियन की इकोनॉमी, हर कुछ में अमेरिका सबसे आगे। तो इंडिया और रशिया के रिलेशन में भी अगर मान लीजिए थोड़ी बहुत दिक्कतें आई हैं, उसके पीछे का सबसे बड़ा कारण अमेरिका है। क्योंकि देखिए, एज एन इंडियन हम सिर्फ ये देखेंगे कि हमारे मुल्क को किस मुल्क से फ़ायदा हो रहा है, फिर वो रशिया हो, अमेरिका हो, इसराइल हो, जापान हो, चाहे विश्व की कोई भी कंट्री हो। The first concerns the rapidly expanding ties between India and USA, which started with the India-US nuclear deal in 2008. देखिए, इंडिया को अपनी न्यूक्लियर पावर को और मजबूत करना था, क्योंकि हमारे दो पड़ोसी मुल्क न्यूक्लियर कैपेबल हैं और दोनों के साथ हमारे रिश्ते कभी अच्छे नहीं रहे और बवाल अक्सर आपको देखने को मिलता है। एक तरफ पाकिस्तान के, दूसरी तरफ चाइना है। पाकिस्तान के अब्बू हैं चाइना। तो इंडिया ने अपनी न्यूक्लियर पॉलिसी को और मजबूत करने के लिए, अपनी न्यूक्लियर पावर को और मजबूत करने के लिए रशिया के, अमेरिका के साथ 2008 में एक न्यूक्लियर डील साइन की। और देखिए, जिस तरह इंडिया पाकिस्तान है ना, ठीक उसी तरह विश्व पे अमेरिका और रशिया है। कोल्ड वॉर तो आप लोग को याद ही होगा, 45 साल चला। तो कहीं ना कहीं इंडिया और अमेरिका के बढ़ते रिश्तों से रशिया खुश नहीं है। The second concerns the growing defense relationship between USA India. अभी इंडिया ने कई सारे नए हेलीकॉप्टर्स, चिनूक हेलीकॉप्टर्स का नाम आपने सुना ही होगा, अल्फा हेलीकॉप्टर्स, कई नई चीज़ें, डिफेंस इक्विपमेंट इंडिया ने अमेरिका से खरीदी। और ये भी एक पॉइंट ऑफ कंसर्न है रशिया के लिए, क्योंकि रशिया का भी सबसे बड़ा आर्म स्टेट पार्टनर इंडिया है। A K forty seven, Antonov Kalashnikov, A K forty seven, A K seventy four, then thereafter आपका ए के फिफ्टी सिक्स, ये सब रशिया के तो मॉडल है। तो रशिया को ऐसा लगता है कि इंडिया का थोड़ा सा जो प्रोक्लिविटी है वो यूएसए के टुवर्ड शिफ्ट हो रहा है, यूएसए के इक्विपमेंट के टुवर्ड शिफ्ट हो रहा है।
Russia decision to supply Pakistan with the M I thirty five Hind attack helicopters has alarmed the India's defence establishment. और रशिया ने जब ये डिसाइड किया कि वो पाकिस्तान को M I thirty five Hind attack helicopter बेचेगा, तो इंडिया का थोड़ा सा पारा गर्म हुआ कि यार ये तो हमारे क्या बोलते हैं कि दुश्मन मुल्क को बेच रहे हैं ये लोग। The Russia joint, the Russia Pakistan joint exercises raises many question. फिर जो रशिया और पाकिस्तान जॉइंट एक्सरसाइजेस करते हैं आर्मी, नेवी, एयर फोर्सेस की, वो भी इंडिया के लिए एक बहुत बड़ा पॉइंट ऑफ कंसर्न है। India having its own military exercise with US, India का अपना खुद का एक्सरसाइज होता है यूएस के साथ। कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए कि इंडियन आर्मी और यूएसए की आर्मी कौन सी एक्सरसाइज को अंजाम देती है हर साल, कौन सी मिलिट्री एक्सरसाइज को अंजाम देती है। तो इंडिया का अपना खुद का मिलिट्री एक्सरसाइज होता है यूएसए के साथ। एंड इंडिया ने and has signed logistic agreement which can eventually give the US access to Indian naval base. ठीक है, और इंडिया ने अमेरिका के साथ लॉजिस्टिक एग्रीमेंट के ऊपर भी साइन कर रखा है, जिसकी वजह से यूएस को एक्सेस मिलता है इंडिया के नेवल बेस पे। Russia had proposed Russia India China forum. India is hesitant about this because of the unresolved issue with China. Russia ने एक फोरम को प्रपोज किया, रिक रशिया इंडिया चाइना। इंडिया कहा कि भैया जहां चाइना है वहां पे हम नहीं आएंगे, पहले इनसे कहो कि जितने मुद्दे हैं उन्हें सॉल्व करें, उसके बाद हम किसी भी फोरम पे पार्टिसिपेट करेंगे इनके साथ, कोई भी मल्टीलेटरल फोरम हो। तो ये कुछ मुद्दे थे जिन मुद्दों में, जिन मुद्दों के कारण कभी-कभी इंडिया और रशिया के रिलेशन में थोड़ी बहुत दिक्कतें आ जाती हैं। इकोनॉमिक टाइज, इंडिया और रशिया के बीच में किस तरह का इकोनॉमिक टाइज है, पहले हम ये बात करते हैं। Russia India trade has not grown to great heights despite the encouragement of both state. देखिए, रशिया और इंडिया के बीच में जो इकोनॉमिक रिलेशन है वो बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं है, जैसे इंडिया और चाइना का है, इंडिया अमेरिका का है, रशिया के साथ उतना नहीं है। उसके पीछे का भी कारण है। देखिए, रशिया मेनली या तो आर्म्स बेचता है इंडिया को, या फिर आपका रशिया के पास मिनरल्स ज़्यादा हैं, फॉसिल फ्यूल्स ज़्यादा हैं लाइक गैस, पेट्रोल। लेकिन रशिया और इंडिया के बीच में जो दो मुल्क हैं, चाइना और पाकिस्तान, वो इंडिया को एक्सेस नहीं देते हैं रशिया के टुवर्ड जाने की, जिसकी वजह से इंडिया चाहकर भी रशिया से एक बहुत स्ट्रॉन्ग इकोनॉमिक टाइज बना नहीं पा रहा कि बल्कि दोनों मुल्क की सरकारें ये चाहती हैं कि एक अच्छी इकोनॉमिक टाइज बने।
Recently India and Russia decided to institutionalize the CEO forum and agreed to liberalize business travel, which will help boost bilateral trade. India और रशिया ने डिसाइड किया कि वो अपनी इकोनॉमी को, वो अपने इंस्टीट्यूशनल को और ज़्यादा लिबरलाइज करेंगे, मतलब टैक्स बैरियर और कम करेंगे ताकि आसानी से रशिया के लोग अमेरिका इंडिया में आकर सामान बेच पाएँ, इंडिया के लोग रशिया में जाकर सामान बेच पाएँ, एक बायलैटरल ट्रेड और बेहतर हो पहले से। रशिया इंडिया को एक one of the fastest growing economies in the world के तौर पर देखता है, as a country that could alleviate Russia's economic problem. और रशिया को ये पता है, देखिए हमारी इकोनॉमी रशिया से कहीं ज़्यादा स्ट्रांग है, ठीक है। रशिया को ये लगता भी है कि इंडिया जिस हिसाब से ग्रो कर रहा है, आने वाले समय में पूरे वर्ल्ड पर तीन ही मुल्कों का राज होगा, America, China and India. America से रशिया की बनती नहीं है, चाइना और रशिया की आइडियोलॉजी लगभग एक जैसी है, मगर कहने को सिर्फ इंडिया एक ऐसा मुल्क है जिससे रशिया के रिश्ते काफ़ी अच्छे रहे हैं। तो अगर इंडिया के साथ रिश्ते अच्छे रहेंगे ना, तो रशिया की इकोनॉमिक प्रॉब्लम को कम करने में इंडिया काफ़ी ज़्यादा मददगार साबित हो सकता है। मेक इन इंडिया प्रोविज़न, ये जो अभी हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने स्टार्ट किया, उसमें कई सारी रशियन कंपनीज को इन्वाइट किया गया। अभी कोरबा में, यूपी में ए के टू जीरो थ्री की फैक्ट्री लगाई गई, तो कई सारे आपके जो रशियन कंपनीज को इनवाइट किया गया कि आप आइए हमारे देश में इन्वेस्ट कीजिए, प्राइवेट सेक्टर को ओपन कीजिए। Russian firms have shown a willingness to invest in India in construction. Russia की जो फर्म्स हैं उन्होंने इच्छा जताई है कि इंडिया की जो कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट चल रही है उनमें वो इन्वेस्ट करना चाहते हैं, like smart cities, industrial cluster, engineering service, इन सब जगहों पर रशिया की जो कंपनीज हैं वो इंडिया में इन्वेस्ट करना चाहती है। Indian companies are exploring major investment option in Russia. Indian companies Russia में इन्वेस्ट करना चाहती है कोल, फर्टिलाइजर्स, हाइड्रोकार्बन्स, मिनरल्स और भी जितने भी रेयर अर्थ मेटल्स के हैं उनकी एक्सप्लोरेशन के लिए इंडियन कंपनीज रशिया में इन्वेस्ट करना चाहती है और करती भी है और करती भी चली आई है। Trade and investment relation are not up to the mark and this need improvement. देखिए इंडिया और रशिया के बीच का ट्रेड रिलेशन उतना बेहतर नहीं है, अभी उसको और बेहतर करने की ज़रूरत है। लाइक जिस तरह का हमारा चाइना के साथ गए और रशिया अमेरिका के साथ गए, वैसा करने की ज़रूरत है। अब बात करते हैं एनर्जी टाइज की। देखिए एक बात तो आपको मानना पड़ेगा, रशिया एक बहुत ही एनर्जी रिच कंट्री है। तेल, गैस, मिनरल्स, अफरात मात्रा में है। According to International Energy Agency, India will cross Japan as the world third largest oil user this year and is expected to have the highest rate of the growth of crude demand globally through 2040. International Energy Agency ने इस साल एक रिपोर्ट जारी की। उस रिपोर्ट में ये लिखा है कि इंडिया ने जापान जापान को सरपास कर लिया है और इंडिया अब वर्ल्ड में तीसरे नंबर पर आ गई है सबसे ज़्यादा ऑयल यूज़र के तौर पर। और माना जा रहा है कि 2040 में हिंदुस्तान विश्व में नंबर वन पर होगा सबसे ज़्यादा क्रूड ऑयल की डिमांड को लेकर। कमेंट बॉक्स में एक सवाल का जवाब दीजिएगा, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी का हेडक्वार्टर कहां पर है? The sale of 98% stake in Essar Oil to a consortium led by Russian state-owned oil giant Rosneft is significant step in process of deleveraging the balance sheet of the Indian corporate. देखिए, इंडिया के पास तेल तो है नहीं, तो हमारे देश की एक ऑयल कंपनी है इसार, वो घाटे में चली गई। तो इसार की 98% स्टेक को बेच दिया गया रशिया की एक स्टेट ओन्ड जो सरकारी ऑयल कंपनी है रॉसनेफ्ट को, ताकि जो भी प्रॉब्लम है इंडियन कॉरपोरेट के मानली मेनली जो ऑयल कंपनी है उनकी बैलेंस शीट में इसको ओवरकम किया जा सके। The Russia led in India the Russia India investment in the oil and gas sector and exports to third countries needed to be energise. India और रशिया के बीच में एक करार गया जिसके तहत ये दोनों कंट्री मिलकर ऑयल और गैस सेक्टर में इन्वेस्ट करती हैं रशिया में, और तीसरी कंट्री को भी एक्सपोर्ट कर सकती हैं। Russia is an important partner in a peaceful uses of nuclear energy and it recognizes India as a country with advanced nuclear technology with an impeccable non-proliferation record. Russia जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्टनर है peaceful uses of nuclear energy में, आपको पता ही है कि एक वक्त था जब अमेरिका और रशिया दो ही ऐसे मुल्क थे, सॉरी सोवियत यूनियन दो ही ऐसे मुल्क थे जिनके पास न्यूक्लियर पावर थी। अब रशिया ये मानती है कि इंडिया एक advance nuclear technology capable country है और इंडिया का जो रिकॉर्ड रखा गया नॉन प्रोलिफरेशन में वो इम्पेकेबल रखा गया। इंडिया ने कभी भी किसी मुल्क पर पहले हमला नहीं किया है और इंडिया ने कभी भी गलत तरीके से न्यूक्लियर का इस्तेमाल नहीं किया है। इंडिया में जो कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसको बनाने में रशिया का बहुत बड़ा हाथ रखा गया।
एक सवाल आप लोगों से और, कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट कहां पर सिचुएटेड है? कमेंट बॉक्स में लिखकर सबमिट कीजिए। अगला बात करते हैं पॉलिटिकल टाइज के बारे में। अक्सर आप हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को रशिया में जाते हुए देखते होंगे, व्लादिमीर पुतिन से मिलते हुए। व्लादिमीर पुतिन अक्सर इंडिया आते रहते हैं। New Delhi need Moscow support in the former bid for a permanent seat on UN Security Council. देखिए, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में इंडिया अपनी पूरी ताकत लगा रहा है कि इंडिया को परमानेंट सीट मिले, क्योंकि यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में सिर्फ पांच कंट्रीज के पास वीटो पावर है और यही पांच कंट्रीज आपकी परमानेंट मेंबर हैं, America, Russia, Britain, China and France. मगर इंडिया छठा मुल्क बनना चाहता है तो, और इंडिया एक चीज़ जानता है कि रशिया का सपोर्ट बहुत ज़रूरी है। भले ही चाइना बार बार इंडिया के आड़े आ जाता है, बिकॉज चारों कंट्री, चाइना को छोड़कर जो चारों कंट्री हैं, अमेरिका, ब्रिटेन, रशिया और फ्रांस, वो सहमति देते हैं कि हाँ इंडिया को छठा परमानेंट मुल्क बना दो यूएनएससी का, मगर रशिया चाइना हमेशा अपनी वीटो पावर इस्तेमाल कर देता है। कश्मीर के मुद्दे पर रशिया हमेशा इंडिया के साथ खड़ा होता है। इंडिया और रशिया कई सारे मल्टीलेटरल फोरम पर एक साथ आते हैं, like BRICS and Shanghai Cooperation Organisation, और एनुअल समिट भी होता है इंडिया और रशिया के बीच में, ताकि स्ट्रेटेजिक रिलेशनशिप के ऊपर बात हो सके। अब बात करते हैं डिफेंस टाइज की। देखिए, इंडिया का जो डिफेंस टाइज है रशिया के साथ, ये बहुत पुराना है। ये 1971 में स्टार्ट हो गया था, जब पाकिस्तान से हमारा वॉर हुआ था, बांग्लादेश बना, इंदिरा गांधी हमारे देश की प्रधानमंत्री थीं, और अमेरिका ने जब पाकिस्तान के सपोर्ट में अपना सबसे बड़ा जंगी बेड़ा बे ऑफ बंगाल में भेजा, तब इंडिया ने रशिया के साथ साइन किया 20 साल का पीसफुल ट्रीटी, और रशिया ने अमेरिका को काउंटर अटैक करने के लिए अमेरिका से पहले अपना सबसे बड़ा जंगी बेड़ा लाकर बे ऑफ बंगाल को ब्लॉक कर दिया। ठीक है, तो इंडिया और रशिया का डिफेंस रिलेशन बहुत पुराना है, लेकिन फिलहाल इधर बीच इंडिया और अमेरिका की नज़दीकियों के कारण थोड़ा बहुत इसमें स्ट्रेन आया है, मगर फिर भी इंडिया एक ऐसा मुल्क है जो वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा हथियार खरीदता है। इंडिया मेनली तीन कंट्री से हथियार खरीदता है, इसराइल, जिसकी टेक्नोलॉजी का तो कोई जवाब नहीं है, उसकी टेक्नोलॉजी का तो अमेरिका भी लोहा मानता है। दूसरा इंडिया हथियार खरीदता है अमेरिका से, और तीसरा रशिया से। इंडिया ने अभी अभी पांच S four hundred supersonic air defence system Russia से खरीदे हैं, करीब करीब छः बिलियन डॉलर की कॉस्ट पर। अमेरिका ने भले इंडिया को कहा कि आप ऐसा नहीं कर सकते, ब्ला ब्ला ब्ला, इंडिया ने कहा बेटा ऐसा है जिससे हमारा फ़ायदा है ना, हम वो करेंगे, आप रोक के दिखाइए।
इसके अलावा कमोव 226 हेलीकॉप्टर ये दोनों साइड मिलकर मैन्युफैक्चर करती है इंडिया में, रशिया और इंडिया का जॉइंट वेंचर है। And recent defence agreement have sent a strong message that New Delhi continue to view relation with Moscow an indispensable element of India foreign policy. और इंडिया ने रशिया के साथ अभी जो डिफेंस एग्रीमेंट साइन किया है उसमें इंडिया ने एक मैसेज दिया है पूरे वर्ल्ड को कि इंडिया और मॉस्को का रिलेशन बहुत पुराना है और ये हमेशा रहेगा इसी तरह स्ट्रॉन्ग। वो गाना याद है ना कि मेरा जूता है जापानी, पतलून इंग्लिशतानी, सर पर लाल टोपी रूसी, फिर भी दिल गया हिंदुस्तानी। तो इंडिया ने अपने जो कहते नहीं है, इंडिया ने अपनी स्टैंड को क्लियर कर दिया है कि इंडिया में दिल्ली और मॉस्को का रिलेशन हमेशा से स्ट्रॉन्ग था और रहेगा। India and Russia agreed to strengthen the defence partnership in align with the Make in India programme. Make in India programme में इंडिया और रशिया ने मिलकर इसको स्ट्रॉन्ग बनाने के बारे में सोचा है डिफेंस लाइन पे। अभी मैंने बताया ना आप लोगों को ए के टू जीरो थ्री की फैक्ट्री लगी है कोरबा में, रायबरेली के पास। ये स्क्रीन पर आप लोगों को नजर आ रहा होगा S four hundred air defence system and ये है आपका कोमोव 226 हेलीकॉप्टर जो कि इंडिया में ही बन रखा गया, मगर इंडिया और रशिया जॉइंट वेंचर के साथ बना रही हैं। And the new initiative will encourage joint manufacturing of defense product in India and motivate the private sector in developing a strong defense manufacturing base in India. नई इनिशिएटिव के तहत कई सारे नए डिफेंस प्रोडक्ट इंडिया में बनाई जा रही हैं रशिया की मदद से, रशिया और इंडिया मिलकर बना रही है। प्राइवेट सेक्टर को एनकरेज किया जा रहा है कि भैया आओ और डिफेंस सेक्टर में जितना तुम अपना कंट्रीब्यूशन दे सकते हो दो। The boost to defense engagement will also help India contain the growing engagement between Russia and Pakistan, क्योंकि रशिया और पाकिस्तान की जिस तरह से डिफेंस एंगेजमेंट बढ़ रही है, जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया, इंडिया ये चीज़ नागवार गुजरता है। इंडिया कोई चीज़ नागवार गुजरता है क्योंकि पाकिस्तान एक धोखेबाज मुल्क है। पाकिस्तान किसी का सगा नहीं है, पाकिस्तान अपनों का सगा नहीं है और इंडिया रशिया जैसा दोस्त खोना नहीं चाहता है। अब बात करते हैं इश्यू ऑफ टेररिज्म की। उसके पहले मैं आप लोगों को एक फैक्टर और बता दूं कि रशिया में हिंदुस्तान के जो हिंदी फिल्में हैं उनको बहुत पसंद किया जाता है। Shahrukh Khan is like a god in Russia. Shahrukh Khan I think Ravan की शूटिंग के लिए जब रशिया गए थे तो रशिया के जो प्रेसिडेंट थे वो उनसे मिलने आए थे। Shahrukh Khan, Raj Kapoor, Amitabh Bachchan, you know what is like god in Russia. तो रशिया में बॉलीवुड की मूवीज़ बहुत पसंद की जाती हैं। अब बात करते हैं इश्यू ऑफ टेररिज्म की। देखिए टेररिज्म का इशू तो भाई हर जगह पर है। इंडिया और रशिया टेररिज्म का सामना करने के लिए साथ खड़े हैं, काउंटर टेररिज्म का सामना करने के लिए करने के लिए दोनों साथ खड़े हैं।
इंडिया और रशिया ने रशिया ने हमेशा इंडिया का जो स्टैंड रखा है कश्मीर में उसका साथ दिया है कि हाँ कश्मीर में जो आतंकवाद पल रखा गया इंडिया उसको सिर्फ साफ कर रही है, इंडिया कुछ गलत नहीं कर रही है। <clears throat> एंड इन दोनों कंट्रीज के बीच एक पर्टिकुलर थिंकिंग को लेकर राय इनकी मिलती जुलती है। They called for the elimination once and for all, एक ही बार में सबको खत्म करो और सीधे सेफ हेवन में भेजो। सेफ हेवन मतलब जहन्नुम में, सीधे जहन्नुम में भेजो, ठीक है। India and Russia also share concern about the aggravation of the security situation in Afghanistan, including along its border. Afghanistan का मुद्दा एक बहुत बड़ा पॉइंट ऑफ कंसर्न है अमेरिका, रशिया और इंडिया के लिए, क्योंकि देखिए अफगानिस्तान स्ट्रेटेजिकली एक बहुत इंपॉर्टेंट कंट्री है। इंडिया जो अफगानिस्तान में इतना इन्वेस्टमेंट करता है, इंडिया ने अफगानिस्तान की सड़कें बनाई, पार्लियामेंट बनाई, स्कूल बनाई, कॉलेजेस बनाए, पाकिस्तान अफगानिस्तान को एड देता है, क्योंकि देखिए उसको पता है इंडिया को उसके बगल में पाकिस्तान है, पाकिस्तान टेररिज्म फंड करता है अफगानिस्तान में, ठीक है। रशिया और इंडिया के लिए अफगानिस्तान एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंट्री है स्ट्रेटेजिक पॉइंट ऑफ व्यू से। India openly shared Russia concern over the development in Syria. Syria में जो टेररिज्म डेवलप हो रहा है, रशिया ने उसके खिलाफ आवाज़ उठाया, इंडिया ने सपोर्ट किया। India stance on Syria will certainly help cement its ties with Russia, countering the earlier feeling that India was not coming forward to support Russia in difficult times. Russia को अक्सर हमेशा लगता था कि इंडिया कभी भी रशिया के डिफिकल्ट टाइम्स में उनका साथ नहीं देता, लेकिन जैसे ही सीरिया के मुद्दे पर इंडिया ने रशिया का साथ दिया, रशिया को यह लगा कि हाँ मेरा कोई दोस्त है जो मेरे लिए खड़ा होगा। स्पेस कोऑपरेशन, भैया देखिए इंडिया का जो पहला सैटेलाइट था वो रशिया की रॉकेट से लॉन्च किया गया था, आर्यभट्ट लॉन्च व्हीकल था आपका सोयूज, ठीक है। इंडिया और रशिया की जो स्पेस एजेंसीज हैं उनके बीच में एग्रीमेंट साइन हो रखा है टेक्नोलॉजी को लेकर, सैटेलाइट के नेविगेशंस को लेकर, रॉकेट लॉन्चिंग को लेकर, और ये रिश्ता बहुत पुराना है, ये आई थिंक पचास साल करीब करीब होने जा रहे हैं इस रिश्ते को। ये स्क्रीन पर आप लोगों को नजर आ रहा होगा Soyuz. Now cultural cooperation, Russia में बहुत सारे इंडियंस जाकर पढ़ाई करते हैं एंड कई सारे रशिया के लोग भी आकर इंडिया में पढ़ाई करते हैं। Apart from Hindi, languages such as Tamil, Marathi, Gujarati, Bengali, Urdu, Sanskrit and Pali are taught in Russian institution. Hindi के अलावा रशिया में तमिल, मराठी, गुजराती, बंगाली, उर्दू, संस्कृत, पाली ये सब पढ़ाई जाती है। एंड रशिया में जैसा कि मैंने बताया लोगों के अंदर इंडियन म्यूजिक, योगा, आयुर्वेद, बॉलीवुड, इसको लेकर कमाल का क्रेज है, कमाल का क्रेज है शाहरुख खान को, अमिताभ बच्चन को लेकर रशिया में। और The President of India inaugurated the Year of Indian Culture Namaste Russia in Moscow on tenth of May 2015. Russia में कल्चरल प्रोग्राम हुआ था, एक इंडियन कल्चरल प्रोग्राम हुआ था और हमारे देश के राष्ट्रपति ने रशिया में जाकर नमस्ते रशिया नाम के उस कल्चरल प्रोग्राम को क्या किया था, इनॉग्रेट किया था। तो दोस्तों ये पूरा का पूरा जो मैंने आप लोगों को रिश्ता बताया, ये दो ऐसे मुल्कों का रिश्ता है जो बहुत पुराना है, किसी पाकिस्तान के आने जाने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हम रशिया के साथ खड़े थे, रशिया हमारे साथ खड़ा था, एंड उम्मीद है ये रिलेशन और मजबूत होगा आने वाले समय में, और हम दोनों मिलकर, रशिया और इंडिया मिलकर हर चीज़ को बारी बारी निपटा लेंगे, चाहे वो टेररिज्म हो, चाहे वो कोई और मुल्क क्यों ना हो। तो उम्मीद है मेरे द्वारा एक्सप्लेन किया गया ये वीडियो आप लोगों के समझ में आया होगा। Guru Ghantal को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, इस वीडियो को लोगों तक शेयर कीजिए, इंडिया और रशिया के रिलेशन को लोगों को बताइए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कीजिए। Wish you all a very good luck, take care, good bye, be healthy, be safe.